बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। एक्सरसाइज हमारी 6.7 स्टार्ट है। जैसा कि आप सबको पता है, चैप्टर नंबर हमारे पास 6 है, algebraic sentences. 10th class maths है। आज क्वेश्चन नंबर 10 आपके साथ डिस्कस करेंगे, 10, 11 एंड 12 इस वाली आपके साथ इस लेक्चर में। ठीक है स्टूडेंट्स, आप सबको पता है कि हम यहाँ पर जो है square root, completing square root के मेथड से क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व कर रहे हैं। इससे पहले हमने 2 वीडियोस अपलोड की जिसके अंदर हमने फैक्टराइजेशन के ज़रिए इसको सॉल्व किया, और इसके अलावा इसी लेक्चर के पार्ट 1, पार्ट 2 एंड पार्ट 3 जो है वो ऑलरेडी चैनल पर हैं, और इसका लिंक जो है वो मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। अब इस क्वेश्चन को इतने लास्ट में देने का मकसद मेरे समझ नहीं आया, इतना इजी क्वेश्चन था और इतना लास्ट में जाके दिया, पता नहीं इसके पीछे क्या लॉजिक थी। खैर इसको सॉल्व करते हैं। X square plus sixty x minus sixty one is equal to zero. सबसे पहले तो हमें देखना होता है कि ये सेमी टर्म में मौजूद है एक्स स्क्वायर जी, बिल्कुल इसके बराबर में कोई कोफिशिएंट नहीं लगा हुआ, हम इसको डायरेक्ट सॉल्व करेंगे। अब हमारे पास बराबर वाला देखें सिक्सटी एक्स है, तो इससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें इसके कोफिशिएंट ऑफ एक्स के बराबर में जो भी नंबर दिया गया है उसको यहाँ से हमें यहाँ से हटाना पड़ेगा। गिवन कंडीशन हमारे पास ये सेम उतार लीजिए, sixty x minus sixty one is equal to zero, ऐसे ही है। सबसे पहले तो हमें इन दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, याद रखें परफेक्ट स्क्वायर में करने के लिए। इसके बराबर में जो माइनस का 61 है ना, ये एक, ये यहाँ से इसको हटाना है, राइट हैंड साइड पर ले जाएंगे। वैसे तो फ़िलहाल हम यहाँ रखकर भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन जो इस मेथड से मैं आपको क्वेश्चन करवा रही हूँ फ़िलहाल उसको ईजी वे यही है कि आप उसको पहले राइट हैंड साइड पर ले जाएँ। यहाँ माइनस का 61 था, इस तरह आके पॉजिटिव हो गया। यहाँ तक कहानी समझ आ गई। अब आगे क्या करना है, अब हमें कोफिशिएंट ऑफ एक्स का ये जो हमारे पास दे दिया गया है ना 60, ये रफ वर्क है टोटली, इसको हमने उठाया 60। इसको क्या करना होता है, हमें वन बाय टू से करना होता है मल्टीप्लाई। ऐसे पहले कर चुके हैं, मल्टीप्लाई करके भी डिवाइड कर सकते हो, डायरेक्ट कटिंग भी कर सकते हो। टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ार सिक्स एंड जीरो ज़ा एट है, तो थर्टी वन ज़ा क्या हो जाएगा हमारे पास 30। यहाँ तक कहानी समझ आई। अब करना क्या है कि जो हमारे पास 30 दिया गया है हमें इसका होल स्क्वायर लेना है। हमारे पास ये जो 30 आया है हमें इसका भी होल स्क्वायर करना है, जाहिर है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस 30 का जो होल स्क्वायर लिया आपने तो इसको ऐड करना है अपनी लेफ़्ट साइड पर भी और राइट साइड पे भी। तो हम क्या करेंगे, ये हो जाएगा x square plus sixty x, यही 30 का जो स्क्वायर है इसको आपने इधर भी लिया, राइट साइड पर भी, लेफ़्ट साइड पर भी सॉरी, और ये 61 के पास इस तरफ राइट साइड पर भी 30 का होल स्क्वायर। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आपने क्या करना होता है, राइट साइड पे भी, लेफ़्ट साइड पे भी और राइट पे भी आपने जो आपके पास ये आंसर आया है 30 का स्क्वायर आपने इसको ऐड कर देना है। यहाँ पे what ever कोई भी वैल्यू होती 3 4 2, आपने इसको वन बाय टू से ही मल्टीप्लाई करना था। तो आप इस स्टेप इसमें बीच में लिख भी सकते हैं, आप यहाँ लिख लें तो ज़्यादा बेहतर है। Adding ज़रा कंजस्टेड हो गया, लेकिन आप देख लीजिए थ्री का thirty whole square on both side, ठीक है। हमने दोनों तरफ क्या कर दिया, ऐड कर दिया। अब हमें क्या करना है, हमें ज़ाहिर है अब आपको पता है इतनी चीज़ कि आपके पास A plus B whole square का फार्मूला अप्लाई हो रहा है, जी बिल्कुल हो रहा है। अगर मैं इसकी जगह पर यहाँ पर x प्लस थर्टी का होल स्क्वायर लिख दूँ तो चलेगा, जी बिल्कुल। अभी सिक्सटी वन हो गया और ये थर्टी का स्क्वायर हमारे पास क्या होता है स्टूडेंट्स, नाइन सिक्सटी नाइन हंड्रेड होता है, सॉरी थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा और two add zero is added here, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, इन दोनों को करना है ऐड, पहले इनको ऐड करेंगे और फिर यहाँ से हम स्क्वायर को रिमूव करेंगे। तो हम ये थर्टी का स्क्वायर इसी तरह लिख लेंगे। अब हम क्या करेंगे, नाइन हंड्रेड में सिक्सटी वन को प्लस करोगे तो ज़ाहिर है नाइन हंड्रेड और सिक्सटी वन डायरेक्ट हो गया। यहाँ तो कहानी समझ आ गई होगी। अब क्या करना है, अब हमें इस स्क्वायर को यहाँ से हटाना है। आपको पता है जब स्क्वायर को हटाना होता है तो हमें क्या लगाना होता है, रूट। तो हम लिखेंगे यहाँ पर taking root on both side, दोनों तरफ रूट ले लेंगे। तो ये हो जाएगा हमारे पास x प्लस थर्टी के ऊपर भी रूट आ गया और ये प्लस माइनस यहाँ पे नाइन सिक्सटी वन के ऊपर भी बेटा रूट आ गया। अब ये वाला स्क्वायर इस रूट को कैंसिल आउट कर देगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, हम यहाँ ले लेते हैं बाकी का क्वेश्चन। तो हमारे पास बचेगा x प्लस का thirty is equal to plus, और रूट हमारे पास नाइन सिक्सटी वन का रूट क्या होता है, थर्टी वन होता है। अब हमारे पास टू कंडीशंस हैं यहाँ पर, आप देख रहे हैं। अब यहाँ पर हमारे पास कितनी कंडीशंस हैं, टू कंडीशन। एक दफ़ा इस पूरी टर्म के साथ x प्लस थर्टी के साथ ये जो thirty one right hand side पर दे दिया गया है, ये प्लस में थर्टी वन है, और इसी तरह सेम कंडीशन इसी तरीके से है, और एक दफ़ा माइनस का थर्टी वन है। अब करना है इसको सॉल्व। एक्स कहेगा चलो भी मेरे पास है जो भी वैल्यू फाइंड आउट करना है मुझे, तो अननोन हूँ मैं, इसी को तो फाइंड आउट करना है सोल्यूशन सेट बनाने के लिए। ये प्लस का थर्टी जब राइट हैंड साइड पर जाएगा तो जाहिर है माइनस का थर्टी हो जाएगा, प्लस का थर्टी वन तो है, है ये माइनस का थर्टी वन थर्टी हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे प्लस थर्टी, ये भी वहाँ जाकर माइनस का थर्टी हो जाएगा, तो ये ऑलरेडी माइनस का थर्टी वन है, ये प्लस थर्टी वन जाकर माइनस का थर्टी हो जाएगा। इसको करेंगे सॉल्व। अब आप बता दीजिए जी क्या होगा यहाँ पर, ये है प्लस और ये है माइनस, तो थर्टी वन में से जब थर्टी को माइनस करोगे तो बचेगा वन, पर पॉजिटिव क्योंकि थर्टी वन बड़ा है और साइन हमेशा बड़े की आती है। इसी तरीके से यहाँ पर माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। थर्टी वन में थर्टी को प्लस करोगे तो सिक्सटी वन आएगा। साइन किसकी आएगी दोनों में से, बड़े की, तो बड़ा क्या है इन दोनों में से, थर्टी वन, तो उसके पास क्या लगा है, माइनस, तो इसलिए हमने लगाया minus. Therefore solution set is one and minus का सिक्सटी वन। इसको कीजिए नोट डाउन। अब करते हैं इसका क्वेश्चन नंबर इलेवन। इसमें हमारे पास क्वेश्चन नंबर इलेवन है, two x square plus ten x minus forty eight is equal to zero. ये ऑलरेडी तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। अब हमें क्या करना होता है, सबसे पहले गिवन कंडीशन हमारे पास जो भी दिया गया है आप इसको उतार लीजिए। सबसे पहले अब हमें क्या करना है, अब पहले तो मैंने आपको बताया था हमारे पास ये कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर के पास ये जो हमारे पास को हमें सेमी टर्म में चेंज कर देना होता है, डिवाइड कर देना होता है। अब जो भी इसके बराबर में कोफिशिएंट दिया गया है सेम एज इट इज़ वही रखकर इन तमाम को हम डिवाइड कर देंगे ताकि हमारे पास कोफिशिएंट सेमी टर्म में चेंज हो जाए। इसी तरीके से अब हमारे पास सब, अगर ये टू ना होता डायरेक्ट सॉल्व करते इसको, पहले हमारे पास हम इन दोनों चीज़ों को लेते थे, हम क्वेश्चन नंबर टेन किया, माइनस फोर्टी एट को राइट हैंड साइड पर ले जाते। अब हमें पहले इसको सॉल्व करना है सबसे पहले। अब हमारे पास ये टू है ना, तो हमें इस टू को यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा, तो हम यहाँ कर देंगे जी dividing both sides by two, two से ही तभी तो हमारे पास ये टू यहाँ से रिमूव हो जाएगा। आसान तरीका यही है, आप डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हो, लेकिन आगे जाके आपको प्रॉब्लम होगी, इसलिए बेहतर यही है कि आप जितना इसको छोटी टर्म में चेंज करोगे उतनी जल्दी आपके लिए आसानी होगी। टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स का स्क्वायर, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, तो ये हो जाएगा फाइव एक्स, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, तो ट्वेंटी फोर टाइम हो जाएगा ये, तो इज़ इक्वल टू ज़ीरो। अब हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन यहाँ पे तैयार हो गई। खैर वो भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन ही थी, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले इस माइनस ट्वेंटी फोर को यहाँ से हटाते हैं, क्योंकि हमें x square coefficient of x square sorry x square और यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ एक्स की ज़रूरत है। जस्ट ये माइनस का ट्वेंटी फोर है, ये यहाँ जाके पॉजिटिव ट्वेंटी प्लस लिखते नहीं, लेकिन मैंने फिर भी यहाँ लिख दिया। अब क्या करना है, इस फाइव को उठाया रफ वर्क में और वन बाय टू से किया मल्टीप्लाई, सेम इसी तरीके से करें, इंशाल्लाह आपको अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तमाम क्वेश्चन इसी पैटर्न से कीजिए। फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव बाई टू यही आ गया। अब जो फाइव बाई टू हमारे पास आया है ना, हमें क्या करना है इसका, हमें फाइव बाई टू नहीं चाहिए, हमें फाइव बाई टू का स्क्वायर चाहिए और एडिंग करेंगे दोनों तरफ। तो आप यहाँ लिख लीजिए स्टेप जो मैं पहले बीच में मिस कर चुकी थी क्वेश्चन नंबर टेन में, एडिंग फाइव बाई टू का whole square on both sides, दोनों तरफ हमने फाइव बाई टू का स्क्वायर जो है वो ऐड कर देना है। आप जब यहाँ ऐड करोगे फाइव एक्स के बराबर में तो ये हो जाएगा फाइव बाई टू का होल स्क्वायर और ट्वेंटी फोर के बराबर में ऐड करना है तो प्लस का ही साइन लगेगा ज़ाहिर है दोनों तरफ। यहाँ तक समझ आ गया। अब इतनी चीज़ सेम ए प्लस बी का फॉर्मूला अकॉर्डिंग इसके अकॉर्डिंग सॉल्व होगा ना, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर भी सेम वैसे ही कर दूँ, x plus five by two का होल स्क्वायर, तो गलत ना होगा? जी बिल्कुल गलत नहीं होगा। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर है ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर। आपको पता है इन फ्रैक्शन में जब तक हमारे पास हमारा डिनोमिनेटर सेम ना हो जाए हम उसको सॉल्व नहीं कर सकते, तो हमें अपना डिनोमिनेटर पहले सॉल्व करना पड़ेगा। इसको यहाँ से मिटाती हूँ, फिर इसके नेक्स्ट स्टेप आपसे यहाँ बताती हूँ। अब देखें आपके पास पहले ये वाली चीज़ तो आप पूरी इसी तरह लिख लें, x plus five by two का whole square. अच्छा, ये चीज़ आपके पास, अब हमें क्या करना पड़ेगा, ज़रा डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो आपको उस पर एलसीएम लेना पड़ेगा। ना ट्वेंटी फोर को फोर टाइम मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपके पास नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। Ninety six plus twenty five अपनी जगह पर डिवाइडेड बाय फोर। अब दोनों के नीचे फोर आ गया। हमें क्या करना है, अब इसको करना है एट। जब हम इसको कर लेंगे एट तो आपके पास आ जाएगा वन ट्वेंटी वन। तो इतने स्टेप्स करने की ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट इधर ही सॉल्व कर, सॉल्व कर लें। तो ये हो जाएगा one twenty one by four, ठीक है। अब हमें क्या करना है, taking root on both side, इस वाली वैल्यू को लेना है। यहाँ सेकंड स्टेप में पूरा इधर ही लिख देती हूँ, x plus five by two, ये सेकंड स्टेप है, होल स्क्वायर था। और ये वाला हमारे पास कितना आया था यहाँ पर, वन ट्वेंटी वन बाय फोर आया। अब इस, इसके बाद ये स्टेप है, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छा, अब हमें क्या करना है, इस स्क्वायर को यहाँ से कैंसिल आउट करना है, तो हम करेंगे taking root on, taking root on both sides, दोनों तरफ रूट लेने से जब x plus five by two के नीचे रूट लूँ, के ऊपर रूट लूँगी और यहाँ पे भी प्लस माइनस और one twenty one by four, ठीक है। ये वाला स्क्वायर इस रूट को कैंसिल आउट कर देगा, तो हम आपके पास क्या बचेगा, x plus five by two. और यहाँ पे आपको पता है वन ट्वेंटी वन का रूट होता है इलेवन और टू का रूट होता है फोर। सो सिंपल, यहाँ तक कहानी समझ आ गई। अब हमारे पास टू कंडीशंस हैं, कौन कौन सी कंडीशंस हैं, x plus five by two के साथ भी यहाँ प्लस माइनस में लगाना था, ये हो जाएगा इलेवन। जी स्टूडेंट्स, फोर का रूट होता है टू, यहाँ लिखना भूल गई, ठीक है। तो एक दफ़ा प्लस में same condition x plus five by two minus eleven by two, यहाँ तक कहानी समझ आ गई होगी, ठीक है। अब आगे क्या करना है, जाहिर है इस वाले एक्स कहेगा मुझे अकेला छोड़ दो, जैसे और क्वेश्चंस में हुआ इलेवन बाय टू, ये प्लस का इस तरफ जाकर माइनस का फाइव बाय टू हो जाएगा। सेम एज इट इज़ इधर भी ऐसे ही करेंगे, ये हमारे पास माइनस का इलेवन बाय टू है, ये प्लस का फाइव बाय टू इधर जाकर माइनस का फाइव बाय टू हो जाएगा, सही है। अब हमारे पास देखें, हमारे पास जब डिनोमिनेटर सेम होता है तो हम एक जगह रखकर सॉल्व करते हैं उसको, जी बिल्कुल करते हैं। तो आपके पास देखें यहाँ पर क्या है, टू का हमारे पास डिनोमिनेटर है, हमने रखा, जस्ट हमने इलेवन माइनस फाइव किया और अपना आंसर फाइंड आउट कर दिया। यहाँ पे भी डिनोमिनेटर सेम है, अलग अलग होता तो एलसीएम लेना पड़ता, सेम है तो टेंशन वाली बात ही नहीं है। तो हमारे पास यहाँ पर क्या आएगा, इलेवन में से आपको फाइव को माइनस करोगे तो आ जाएगा सिक्स बाई टू, यहाँ एक्स की वैल्यू आई six by two, two one ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो एक्स आ जाएगा यहाँ पर थ्री। नोट डाउन कीजिए। और इस वाली कंडीशन में हमारे पास क्या होगा, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, अब इलेवन में आप प्लस करोगे फाइव तो आपके पास हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन डिवाइडेड बाय टू, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा माइनस का सिक्सटीन, क्योंकि इलेवन बड़ा है और साइन हमेशा बड़े की आती है। ये साथ याद रखा करें, छोटी छोटी मिस्टेक्स हर क्वेश्चन में इसलिए बताती हूँ ताकि आप लोगों का मैथ्स यही चीज़ें अपने आपके दिमाग में चल रही हों। टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, तो माइनस का एट आएगा, एक्स इज इक्वल टू माइनस का एट। इसको कर लें एक डब्बे में बंद, साइन का ख्याल नहीं रखेंगे, उन्नीस भी गलती हुई तो क्वेश्चन गया। तो आंसर लिख लीजिए इसका, therefore solution set is three and minus का एट।
नोट डाउन कीजिए। अब कर लेंगे इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लास्ट क्वेश्चन। जी स्टूडेंट्स, हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, नोट डाउन कीजिए। अब गिवन कंडीशन आपके पास जो दी गई है वो है fifteen x square minus thirty four x, same as it is आपने इसको उतार लिया। सबसे पहले हमने देखना होता है कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर को। अगर ये वन है सिंपल, कुछ नहीं दिया गया तो डायरेक्ट हम इसको सॉल्व करेंगे। अब हमारे पास ये फिफ्टीन दे दिया गया, तो सेमी टर्म में चेंज करेंगे। क्या करेंगे हम यहाँ पे, फिफ्टीन है ना, आप बताएं। अब हमें यहाँ पे इसको पहले हम लगाएंगे इसको डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय फिफ्टीन, ताकि फिफ्टीन हमारे पास यहाँ से रिमूव हो सके। ठीक है, डिवाइडिंग। अब तो माशाल्लाह आप लोगों को आ ही गया होगा, लास्ट क्वेश्चन है साइड्स बाय फिफ्टीन। आप सबसे रिक्वेस्ट है आप तमाम क्वेश्चंस को वॉच करें, इंशाल्लाह जब लास्ट क्वेश्चन करेंगे तो आप साथ साथ जिस तरह मैं अभी आपसे क्वेश्चन कर रही हूँ जिस तरह आपको इंशाल्लाह ताला प्रॉब्लम नहीं होगी। ये आ गया जी फिफ्टीन, यहाँ भी थर्टी फोर एक्स के नीचे भी फिफ्टीन और प्लस फिफ्टीन बाय फिफ्टीन इधर भी आ गया जी, ये हो गया ज़ीरो। जी स्टूडेंट्स, ये से कैंसिल आउट हुआ, फिफ्टीन से फिफ्टीन कैंसिल आउट हो गया, तो बचा क्या, x square minus thirty four x divided by fifteen plus one is equal to zero. ठीक है, अब क्या करना है मज़ीद, अब हमें सबसे पहले इस वन को यहाँ से हटाना है, क्योंकि हमें सिर्फ एक्स स्क्वायर, साइन का ख्याल रखें, गलती से प्लस लग गया, minus thirty four x divided by fifteen हुआ। इस वन को यहाँ से हटा के राइट हैंड साइड पे ले आएंगे तो माइनस का वन हो जाएगा। ऐसे ही है। अब हमें इसको उठाना है, थर्टी फोर डिवाइडेड बाय फिफ्टीन को उठाया, वन बाय टू से कर दिया मल्टीप्लाई, इसी तरीके से है। अब क्या होगा यहाँ पर, जाहिर है यहाँ पे कटिंग होगी, आप सिंपल टू का टेबल से इसको कटिंग करेंगे, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, थर्टी फोर वन ज़ा थर्टी फोर और फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी हो जाएगा। टू से कट रहा है ना, टू वन ज़ा टू, टू सेवन ज़ा फोर्टीन एंड ठीक है, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, तो ये हो जाएगा सेवनटीन बाय फिफ्टीन। तो हमें सेवनटीन बाय फिफ्टीन नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए होता है, हमें इसका होल स्क्वायर चाहिए। सेवनटीन बाय फिफ्टीन का होल स्क्वायर चाहिए होता है। क्या करेंगे, यहाँ कर देंगे add, adding seventeen by fifteen whole square on both sides, दोनों तरफ इसको कर देंगे ऐड। तो ये हो जाएगा x square minus thirty four x divided by fifteen plus seventeen by fifteen का whole square, same as it is minus one के बराबर में भी रखेंगे सेवनटीन डिवाइडेड बाय फिफ्टीन का होल स्क्वायर। इतनी से चीज़ हमारे पास सेम वही ए प्लस बी का फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है, तो ये बीच में आएगा, सॉरी माइनस का बीच में माइनस है, तो x minus seventeen by fifteen का ये हो जाएगा होल स्क्वायर। ठीक है, यहाँ करेंगे इसको सॉल्व, ये हो जाएगा माइनस का वन, और ये सेवनटीन का स्क्वायर क्या होता है आपका टू एटी नाइन, ठीक है, और फिफ्टीन का स्क्वायर हमारे पास टू ट्वेंटी फाइव होता है। अब हमारे पास लेकिन डिनोमिनेटर सेम नहीं है, हमें इसको करना पड़ेगा सेम। नेक्स्ट स्टेप हम यहाँ कर लेते हैं, इसको हटा देते हैं। हम नेक्स्ट स्टेप अपना हमारा जा रहा है जी इधर ऊपर, ठीक है, अब क्या करना है, माइनस का वन है ना, अब क्या करेंगे, पहले तो हम इसका ले लेंगे स्क्वायर, इस पूरी चीज़ को पहले हम यहाँ उतार लेते हैं। ये हो जाएगा x minus seventeen by fifteen का होल स्क्वायर। देखें सेम एज इट इज़, मैं आपको बताती हूँ हमने क्या किया है। इस वैल्यू को लिया है, देखें आप माइनस सेवनटीन बाई इसको लिया है। अब इसको हम इस स्टेप को मैं ऊपर लेकर जा रही हूँ। टू ट्वेंटी फाइव को जब वन टाइम मल्टीप्लाई करूँगी तो माइनस का टू ट्वेंटी फाइव आएगा, क्योंकि यहाँ माइनस है, माइनस टू ट्वेंटी फाइव, और हमारे पास यहाँ क्या है प्लस टू एटी नाइन, तो ये same as it is plus two eighty nine आ जाएगा, और डिवाइड में हमारे पास था टू ट्वेंटी फाइव, हमने लिख दिया। ठीक है, अब करेंगे इसको सॉल्व। नेक्स्ट स्टेप मैं इधर ही कर देती हूँ, x minus seventeen by fifteen का होल स्क्वायर। अब ये प्लस है और ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। टू एटी नाइन में से जब टू ट्वेंटी फाइव माइनस करोगे तो सिक्सटी फोर आ जाएगा, और नीचे हमारे पास टू ट्वेंटी फाइव है, सही है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इस स्क्वायर को ख़त्म करना है, तो कैसे करेंगे, टेकिंग, अच्छा यहाँ पे मेरे पास साइन किसकी आएगी, बड़े की, जाहिर है यहाँ बड़ा प्लस था इसलिए प्लस लगाया नहीं। Taking root on both sides, या पूरा भी लिख सकते हो इस तरह, मैं इस तरह शॉर्ट फॉर्म में लिख देती हूँ बोथ साइड्स, ठीक है, आपकी मर्ज़ी है, इस तरह भी लिख सकते हो आप इसको। और रूट की जगह <laughs> डायरेक्ट मैं रूट लिख देती हूँ, आप आर डबल ओ टी करके भी लिख सकते हो बेटा, ठीक है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो ये हमारे पास हो जाएगा x minus seventeen by fifteen का होल स्क्वायर, सॉरी जी होल स्क्वायर, और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ plus minus root sixty four divided by two twenty five, ऐसे ही है। ये हो जाएगा x minus seventeen by fifteen, और ये जो है हमारे पास क्या होगा, यहाँ पे सिक्सटी फोर का रूट क्या होता है, एट होता है, और टू एट का रूट, ठीक है, और टू ट्वेंटी फोर का आएगा, टू ट्वेंटी फाइव का आएगा फिफ्टीन। टू कंडीशंस आ गई, एक दफ़ा प्लस में और एक दफ़ा माइनस में। इसको यहाँ से मैं मिटा दूँ ताकि मैं यहाँ पे इसको सॉल्व कर सकूँ, ठीक है। सेम टू कंडीशन है, x minus seventeen by fifteen, ठीक है, is equal to plus eighteen by eight by fifteen, और हो जाएगा x minus seventeen by fifteen is equal to minus eight by fifteen, ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ तक समझ आ रहा है आपको। अच्छा अब क्या करना है हमें, यहाँ मैं आपको बता देती हूँ। अब हमें क्या करना है, एक्स को ज़ाहिर है यहाँ से कि वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो ये हो जाएगा एट बाई फिफ्टीन, ये माइनस का सेवनटीन इस तरफ जाएगा तो हो जाएगा प्लस का seventeen by fifteen. Same as it is इधर भी करेंगे, माइनस का एट बाई फिफ्टीन अपनी जगह पर रहेगा, ये माइनस का वहाँ जाके प्लस सेवनटीन बाई फिफ्टीन। मज़े की बात है कि डिनोमिनेटर सेम है, रखा फिफ्टीन और दोनों को कर लिया, न्यूमिनेटर को कर दिया ऐड।
यहाँ भी फिफ्टीन रखा, माइनस का एट और प्लस का सेवनटीन। ठीक है, क्या आएगा, सेवनटीन और एट प्लस करें आपके पास क्या आएगा, सेवनटीन और एट प्लस करोगे आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई फिफ्टीन। तो कटिंग हो रही है यहाँ पर कि नहीं हो रही? जी बिल्कुल कटिंग हो रही है, फाइव से कट रहा है, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव बाई थ्री। तो एक्स की वैल्यू इधर वाले में आई है फाइव बाई थ्री, इसको कर लें डब्बे में बंद। अब करते हैं इसको सेकंड वाले को, ये है प्लस ये है माइनस, सेवनटीन में से जब एट को माइनस करोगे तो आपके पास आ जाएगा नाइन और नीचे है फिफ्टीन, थ्री के टेबल से कट रहा है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, तो एक्स हो जाएगा थ्री बाई फाइव, एक में फाइव बाई थ्री और एक में थ्री बाई फाइव, इसको भी कर दें डब्बे में बंद। तो सोल्यूशन सेट इधर लिख देती हूँ उसका, since solution set is three by five and five by three. ठीक है स्टूडेंट्स, जी स्टूडेंट्स, अब हमारी एक्सरसाइज 6.7 आज हो गई है कंप्लीट। अगर आपको इस पूरी वीडियो में किसी भी टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर शेयर कीजिए, इंशाअल्लाह आपको रिप्लाई देंगे। इसके अलावा अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारे पास गर्ल्स एंड बॉयज़ के सेपरेट ग्रुप्स मौजूद हैं और ख़ास तौर पे गर्ल्स के ग्रुप्स के लिए सेफ्टी और प्राइवेसी मौजूद है। अगर आप चाहते हैं फ्री ऑनलाइन मैथ्स पढ़ना तो हमारे पास इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ, वहाँ पर एक लिंक मेंशन है, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए एंड then inbox में आके अपनी पूरी डिटेल दे दीजिए, इसके अकॉर्डिंग आपको ऑनलाइन क्लासेस के ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने तमाम फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं एक्सरसाइज 6.8 के साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।